नमस्कार, मैं Ruma Devi, Rajasthan बाड़मेर ज़िले से। बाड़मेर से 30 किलोमीटर दूर राउसर गांव है मेरा, जहां पे मेरा जन्म हुआ। गांव आप समझ रहे होंगे कि इकट्ठे घर है और छोटी मोटी मार्केट भी होगी वहाँ पे। ऐसा बिल्कुल नहीं है, पूरा डेजर्ट एरिया है और रेत के टिब्बों के बीच में छोटी छोटी ढाणियाँ बनी हुई होती है, वहाँ पे मैं बड़ी हुई। जब मैं चार साल की थी तो मेरी मम्मी की डेथ हो गई थी और उसके बाद आठवीं में मेरा स्कूल छूट गया, पिताजी की दूसरी शादी हो गई, घर की जिम्मेदारियाँ आ गई। तो इस हिसाब से काम में हम लगे रहते क्योंकि वहाँ पे पानी की बहुत दिक्कत थी और मेरे पास थी एक बैलगाड़ी, उससे मैं पानी लाने का काम करती थी और अड़ोस पड़ोस के और लोगों के घरों में भी पानी दे देती, जिससे मेरे को भी थोड़े बहुत पैसे मिल जाते। और इसी हिसाब से हम जब काम से फ्री होते तो दादी के साथ में बैठ के कसीदाकारी का काम सीखते थे, क्योंकि हर माँ अपनी बेटी को कुछ हाथ से बना के देती थी, क्योंकि जब भी बेटी को माँ की याद आए तो वो अपनी सिंदूक खोल के वो अपने माँ के हाथ के बनाए हुए प्रोडक्ट को देख के ही तसल्ली करती थी। आजकल तो फ़ोन हो गए हैं, फ़ोन से बात कर लेते हैं, लेकिन पहले ऐसा नहीं था। जब भी माँ की याद आती तो माँ के हाथों के बना हुए प्रोडक्ट देख के वो तसल्ली कर लेती थी। तो इसी पर्पज़ से मेरी दादी माँ भी मेरी बुआ के लिए लुंकार बना रही थी, उस पर कढ़ाई का काम कर रही थी, तो उनके साथ में बैठ के हमने भी कसीदाकारी का काम सीखा। लेकिन उस टाइम ये मुझे नहीं पता था कि बाद में मैं इतना बड़ा इसको कर पाऊँगी, वो हमने शौक़ से सीखा। और जब मैं सत्रह साल की थी तो शादी हो गई और शादी के बाद मेरे हस्बैंड सिर्फ पाँचवीं में पढ़े हुए थे और मेरी तो आठवीं में स्कूल छूट गई थी। तो जैसे तैसे करके हम घर चला रहे थे। उसी बीच जब मेरी पहली संतान होने वाली थी तो मैंने सोचा अब तो मेरी ज़िंदगी में खुशियाँ आएगी, लेकिन शायद भगवान को वो भी मंजूर नहीं थी। सिर्फ अड़तालीस घंटे के लिए ही रह पाई, क्योंकि उसको सांस में प्रॉब्लम था और उसको बड़े हॉस्पिटल में दिखाना था, तो इतने पैसे नहीं थे और सक्षम नहीं थे हम, इसीलिए हम नहीं बसा पाए उनको। तभी मुझे लगा कि अब तो ज़िंदगी में जी के क्या करना है, सारी खुशियाँ ही ख़त्म हो गई है। पहले माँ को खो दिया, फिर बच्चे को खो दिया, तो ऐसे विचार आ रहे थे। तो मैंने सोचा कि ऐसे घर में बैठ के घुट घुट के जीने से अच्छा है मैं कुछ काम कर लूँ जिससे मेरे पास पैसे भी आ जाए और मेरा घर भी आराम से चले, मेरा मन भी काम में लगा रहे। तो काम क्या करें, एक अनपढ़ या कम पढ़ी लिखी महिला क्या कर सकती है। हाउस वाइफ थी, कहीं बाहर गए नहीं थे कभी, तो ऐसा लग रहा था या तो किसी के घर में जाके झाड़ू पोछे का काम कर ले या कोई कंस्ट्रक्शन का काम कर ले, इससे इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं था। तो मैंने सोचा कि नहीं, मैं ऐसा काम नहीं करूँगी, मैंने जो दादी से कढ़ाई का काम सीखा था उसी से कुछ करूँगी। तो क्या बनाऊँ, जो लोकल बहनें मायके जाती है, बैग में कपड़े वगैरह लेके जाती है, वो बैग बनाने शुरू किए। तो उस बैग के लिए सुई धागे का काम, एम्ब्रॉयडरी का काम, वो तो सुई धागे से हो रहा था, लेकिन स्टिचिंग करने के लिए मशीन चाहिए थी और वो मशीन मेरे पास थी नहीं, ख़रीदने के लिए मैं नहीं सक्षम नहीं थी। तभी मुझे लगा मैं अकेली तो नहीं कर पा रही हूँ, कैसे करें जिससे ये काम आसानी से हो सके। तभी मैंने अड़ोस पड़ोस की बहनों से बात की कि मैं अकेली नहीं कर पा रही हूँ, अगर अपन मिल के कुछ करें तो शायद हो सकता है। तो हमने दस महिलाओं ने मिल के एक एसएचजी बनाया और सौ सौ रुपये इकट्ठा करके एक सेकंड हैंड मशीन खरीदी और वहाँ से काम शुरू किया। अब दस महिलाएँ हो गई थी, इतना काम कहाँ से आएगा, ये दिक्कत थी। तो हमने इधर उधर काम की तलाश करनी शुरू की। तो किसी ने बताया कि ग्रामीण विकास चेतना संस्थान, जिसकी मैं प्रेसिडेंट हूँ, वो महिलाओं के लिए काम करती है, आप अगर शायद उनके पास जाओगे तो आपको काम मिल सकता है। तो हम फिर दो तीन बहनें इकट्ठे होके वहाँ गए, वहाँ पे संस्थापक विक्रम सिंह जी थे, उनसे जाके मिले। तो हमने बोला कि हमारा एसएचजी है और आप हमारी कुछ मदद कर पाएंगे, हम काम करना चाहते हैं। तो उन्होंने बोला कि महिलाएं खुद काम के लिए बोल रही हूँ, मतलब एकदम अचंभित हुए कि महिलाओं को जोड़ना बहुत मुश्किल था, काम करने के लिए वो कभी खुद आके काम के लिए बोले। लेकिन हमने कहा नहीं, हम काम करना चाहते हैं, इसीलिए हम आए हैं और हमें काम की ज़रूरत है। तो उन्होंने सैम्पलिंग का काम दिया और जब सैंपल अच्छे बने तो फिर हमें तीन दिन का ऑर्डर का काम दिया कि ये आप तीन दिन में करके लेके आइए। जब वो ऑर्डर मिला हमें बहुत खुशी हुई और हम जाके काम पे लग गए। और जब सुबह वापस गए तो उन्होंने बोला कि कल शाम को लेके गए, आज वापस लेके आ गए, कि मैंने तो बोला ही था कि आपसे काम नहीं होगा। मैंने कहा नहीं, हम काम पूरा करके लेके आए हैं। तो ये कैसे पॉसिबल हुआ? तो मैंने कहा हम पूरी रात बैठ के काम किया, हम बिल्कुल नहीं सोए, क्योंकि हमें इतनी खुशी थी कि हमारे पास में काम था। तो उनको लगा कि वास्तव में ये काम करना चाहते हैं, इसीलिए उन्होंने भी हमारा सपोर्ट किया। और फिर हमने बैठ के तय किया कि अब हमें आगे क्या करना चाहिए जिससे सब लोगों को काम मिल सके। तो फिर हमने एक मीटिंग में ये तय हुआ कि एग्जीबिशन होते हैं बाहर, जहाँ पे हैंडमेड प्रोडक्ट है उनको बहुत महत्व मिलता है, वो लोग ख़रीदते हैं। तो आप दिल्ली या बॉम्बे, बेंगलोर ऐसी जगह पे एग्जीबिशन करोगे तो आपको ज़्यादा काम मिलेगा। तो फिर हमने तलाश शुरू की, एग्जीबिशन के बारे में पूछा। दिल्ली में एक रफ़ी मार्ग पे एग्जीबिशन हो रहा था, वहाँ पे हमें मौका मिला। अब डर ये था कि सबसे पहले तो घर वाले भेजेंगे या नहीं भेजेंगे इतनी दूर।
और घर वाले भेज भी देंगे तो हम तो सिर्फ मारवाड़ी में बात करते हैं, वहाँ पे कैसे लोग होंगे, हमें हम बात कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, ये डर था। दूसरा ये कि हम इतनी दूर अकेले जाएंगे भी कैसे, तो ये सारी चीज़ें चीज़ों से डर लग रहा था, घबराहट हो रही थी। तभी हमने घर वालों से जैसे तैसे बात करके उनसे एग्रीमेंट लिया। फिर दिल्ली पहुँचे और दिल्ली आने के बाद जब हमने स्टॉल लगाया और कस्टमर्स आए, जब हमारी क्या है कस्टमर सारी महिलाएं हैं, तो उनको लगा कि ये गांव से आए हैं और इतने घबराए हुए हैं, तो उन्होंने बहुत ही सहजता से बात करी कि आपने बेटा ये प्रोडक्ट जो बनाए हैं हाथ से बनाए हैं या मशीन से बनाए हैं। तो हमने बोला नहीं मैम, ये हमने पूरा हाथ का काम है और पूरा हाथ का प्रोडक्ट है। तो उनको अच्छा लगा और उन्होंने ख़रीदा। जो दो तीन दिन की एग्जीबिशन थी उसमें हमारे दस से पंद्रह हज़ार रुपये की सेल हुई थी। तो हमें लगा कि ये तो हमारे पास में मतलब पहली बार इतने पैसे आ रहे थे, हमें बहुत खुशी हुई। और हमने ये सोच लिया कि अब हम नेक्स्ट एग्जीबिशन के लिए अच्छे से तैयारी करेंगे और बहनों को साथ में जोड़ेंगे, जो मेरे जैसी कितनी जो बहनें हैं उनके पास में रोज़गार नहीं है, वो दो रुपए के लिए भी कहाँ से लेके आए, उनको साथ में जोड़ के काम करेंगे। तो फिर हम मैं वापस गई और गांव-गांव घर-घर जाके उनसे मिलना, क्योंकि उनके घर तक पहुंचना बहुत मुश्किल है। पूरा डेजर्ट एरिया है और पचास प्लस डिग्री टेम्परेचर रहता है गर्मियों में, और उनके पास में सड़क नहीं है, वहाँ से बस में चढ़ के जाओ, फिर चार पाँच किलोमीटर पैदल चल के जाओ, और पीने के लिए पानी ऐसे नहीं, बॉटल वगैरह कुछ नहीं होता था। वहाँ पहुँचने के बाद भी घर वाले एग्री नहीं होते कि ये पता नहीं आज आप काम दोगे, कल हमारा कहना मानेगी नहीं मानेगी, या आप कल कहीं जाने को बोलोगे। तो हम उनसे पहले तो ऐसा लगता है कि यार छोड़ दें, क्यों करें, लेकिन फिर भी हम सोचते कि जो महिलाएं हैं उनका मन है काम करने का, इसीलिए हम उनसे बात करते कि हम इनको कहीं नहीं लेके जाएंगे, ये घर में बैठ के काम करेंगे, घर का पूरा काम करेगी और जो भी इनको दिन में दो तीन घंटे टाइम मिलेगा उसमें ये काम करके देगी। तो ऐसे करके कुछ महिलाएं एग्री हुई, वो काम करना शुरू किया। जब उनके पास में पैसे आने लगे तो पड़ोस की और बहनें साथ में जुड़ना शुरू हुई। ऐसा करते करते जो दस महिलाओं से सफ़र शुरू हुआ था, आज पच्चीस हज़ार प्लस है। उसके बाद हमने पूरी तैयारी करनी शुरू की नेक्स्ट एग्जीबिशन के लिए। जब हम नेक्स्ट एग्जीबिशन में गए तो हमारी दस से पंद्रह हज़ार रुपये की सेल नहीं हुई थी, पचास हज़ार की भी नहीं हुई थी, पूरी ग्यारह लाख की सेल हुई थी। उस दिन हमने सोच लिया कि अब हम पीछे मुड़ के नहीं देखेंगे, हम कुछ इसमें और नवाचार करेंगे जिससे हमारी और बहनों को काम मिलेगा।
तो जब एग्जीबिशन में जाते हैं तो अलग अलग जगह के फैब्रिक देखते हैं, जैसे टसर सिल्क, मूँगा, मटका, चंदेरी, मैसूरी, मंगलगिरी, वो सारे फैब्रिक के ऊपर हम ट्राई करेंगे एप्लिक वर्क कैसा होता है। तो वो फैब्रिक के साथ में हमने कुर्ते, दुपट्टे, साड़ीज़ ये बनाया, क्योंकि जो हमारे कस्टमर्स हैं उनसे ही सीखा मैंने। उन, उन्होंने बोला कि बेटा इसमें साड़ी बनाइए, तो मैंने कहा हाँ हम मैं अगली बार साड़ी बना के लेके आऊँगी। तो साड़ी हम लोग पहनते नहीं हैं तो मुझे नहीं पता था कि साड़ी कैसे बनेगी, फिर भी हमने कोशिश की, लेकिन पल्लू उल्टा बन गया था। जब हम लेके आए तो बोला कि बेटा ये बहुत सुंदर साड़ी बनाई लेकिन पल्लू उल्टा बना दिया। मैं बहुत दुख हुआ कि ये कैसे हो गया, लेकिन फिर भी मैंने कहा नहीं हम इस बार और अच्छे से बना के लेके आएँगे। तो फिर हम अच्छे से और सीधे पल्ले की साड़ी बन गई हमारी फाइनली, और उसके बाद में लोगों को पसंद भी आ रहा था। लेकिन उस टाइम हमें लग रहा था कि एप्लिक में कोई पहले कपड़े नहीं बना रहा है, तो ज़्यादा लोगों को समझ में नहीं आ रहा है, फोल्ड किए हुए पता नहीं पहने हुए कैसे लगेंगे या अच्छा लगे या नहीं लगेगा। तो इसके साथ में हम क्या कर सकते हैं, तभी हमने सोचा कि क्यों ना इसका Fashion शो किया जाए। अगर Fashion शो करेंगे तो ज़्यादा लोगों को पहने हुए कपड़े देखने को मिलेगा। तो हमने अब Fashion शो करना हमारे लिए बड़ा चैलेंज था कि गांव की महिलाएं हैं, Fashion शो का मौका कहाँ मिलेगा। तभी राजस्थान हेरिटेज वीक हो रहा था, हमने वहाँ जाके रिक्वेस्ट किया कि हमें Fashion शो करना है। तो <laughs> उन्होंने बोला कि यहाँ पे तो बड़े डिज़ाइनर्स आ रहे हैं, बड़े अवार्डीज लोग आ रहे हैं, आप Fashion शो कैसे करोगे, आप तो आर्टिजन हो। हमने कहा नहीं, हमें एक बार आप मौका दीजिए, हमारी इच्छा है। तो उन्होंने फाइनली हमें वहाँ से मौका मिल गया। लेकिन दिक्कत वास्तव में ये थी कि वहाँ पे बड़े डिज़ाइनर्स आ रहे हैं, उनके साथ में हमारा कलेक्शन कैसे लगेगा, कैसी कलर थीम रहेगी, ये सारा डर तो था ही। फिर तभी हमने बड़े एनजीओ से मदद मांगी कि हम नहीं कर पा रहे हैं, आप अगर हमारी मदद करोगे तो ये हम, हमें Fashion शो करना है। तो उन्होंने बोला कि ये आपका लेवल का काम नहीं है, ये डिज़ाइनरों का काम है, आप जहाँ फील्ड में काम कर रहे हो वही आपके लिए बेटर है। तभी हमें लगा कि मदद करने वाला तो कोई नहीं है, लेकिन ये Fashion शो मैं ज़रूर करूँगी। मैं खुद बैठ गई, नेट से ढूंढा इधर उधर कैसा कलर लूँ, क्या मेजरमेंट रहेगा, ये सारा कॉस्ट्यूम डिज़ाइन करके हमने एक प्रोडक्ट रेंज तैयार कर ली। और डर लग रहा था कि वास्तव में बड़े डिज़ाइनर से उनके सामने हमारे प्रोडक्ट कैसे लगेंगे, लेकिन जब हमारे प्रोडक्ट रैंप पे आए, सारे डिज़ाइनर्स, ऑडियंस सब खड़े होकर तालियां बजा रहे थे। और नेक्स्ट टाइम पांच बड़े डिज़ाइनर्स बाड़मेर पहुंच गए वहाँ से प्रोडक्शन बनाने के लिए। बीबी रसेल, हेमंत त्रिवेदी, अब्राहम ठाकुर, एलमेंडा, कई बड़े नाम हैं जो बाड़मेर पहुंच गए। और सट्टा सोलो शो उनके साथ में हमारा था। उसके बाद में डिज़ाइनर ऑफ द ईयर का अवार्ड भी जीत लिया। और ट्राइफेड के साथ में मिलके हम पूरे इंडिया में ट्राइब्स आर्टिजनों के लिए Fashion शो ऑर्गेनाइज करवा रहे हैं।
इसी साथ में हमने सोचा कि हम इंडिया में तो एग्जीबिशन कर रहे हैं, जिससे हमें छोटे छोटे ऑर्डर मिल रहे हैं, लेकिन हम इंटरनेशनल करेंगे तो शायद और ज़्यादा लोगों को काम मिलेगा। तो ये सोच ही रहे थे हम, तभी जर्मनी हेम टेक्सटाइल से हमें एक मेल आया कि इंडिया से मात्र एक एनजीओ को हमने सेलेक्ट किया है, जिसको हम फ्री ऑफ़ कॉस्ट स्पेस दे रहे हैं। मैंने कहा, हमने तो सोचा ही था कि हमें इंटरनेशनल फेयर करना है और सीधा जर्मनी से आ गया। एक बार तो यकीन भी नहीं हुआ था। फिर उन्होंने बोला कि नहीं, हमारी टीम आई थी और रिसर्च करने के लिए, तभी आप लोगों से मिली थी और आपको सेलेक्ट किया हमने। तो इस तरीके से हमें वो जर्मनी का फेयर हमने किया और बहुत ही सक्सेस रहा। और उसके बाद में तो हमने सिंगापुर, श्रीलंका, थाईलैंड यूएसए कई फेयर कर लिए, लंदन Fashion वीक वगैरह। लेकिन जब मौका मिलता है ना तो वो छोड़ना नहीं चाहिए। यही मैं सबसे कहती हूँ कि जो भी मुश्किल काम अपने सामने आता है तो उसको कर लेना चाहिए। मैंने मेरी जर्नी में यही सीखा कि कला को रोज़गार से जोड़े रखेंगे तो ही कला जीवित रह पाएगी। तो मैं सबसे यही कहना चाहूँगी कि जो युवा पीढ़ी है उनको कला से जोड़े रखें, क्योंकि अगर उनकी क्लास में, अगर सिलेबस में ये शामिल होता है तो सबके लिए बहुत ही अच्छा है, क्योंकि जो आजकल बच्चे पढ़ रहे हैं वो अपने गांव में वापस जाके रिसर्च करेंगे तो गांव के लिए रोज़गार पैदा करेंगे और ख़ुद के लिए है जो कैरियर कैरियर उसका वहीं से स्टार्ट होगा। तो ये बहुत ही अच्छी बात है। और इसके साथ मैं एक उदाहरण के साथ मैं आपको बताती हूँ कि हमारे वहाँ से जो महिलाएं हैं, अनपढ़ महिलाएं हैं, वो खुद नहीं पढ़ी है लेकिन अपने बच्चों को वो पढ़ाना चाहती है। तो एक ऐसे ही सुगनी देवी जी है जो मेरे पास आए आज से सात साल पहले और मुझे बोला कि रूमा जी, मैं मेरे बच्चों को पढ़ाना चाहती हूँ, मैं खुद तो नहीं पढ़ पाई, लेकिन मैं क्या ऐसा काम करूँ जिससे मेरे पास में पैसे हो और मैं बच्चों को पढ़ा सकूँ। तो मैंने कहा आपको करना क्या आता है? तो उन्होंने बोला मुझे कुछ नहीं करना आता है, मैं सिर्फ ये कसीदाकारी का काम करती हूँ। तो मैंने कहा आपके पास तो कला है और क्या चाहिए? तो उन, उनको मैंने बोला कि आप मैं जैसा कहूँगी वैसे करते जाओगे ना? तो कि हाँ मैं कर लूँगी। तो उनको पहले स्किल की ट्रेनिंग दिया और उसके बाद में निफ्ट कॉलेज से हमारे पास में आया कि वहाँ से कोई ऐसा बंदा हो जो यहाँ पे आके बच्चों को सिखा पाए। तो मैंने सुगनी जी से बात की कि आप दिल्ली जाओगे? तो उन्होंने बोला कि हाँ, जहाँ आप कहोगे मैं जाऊँगी। तो निफ्ट कॉलेज के बच्चों को उन्होंने वर्कशॉप किया, उनके साथ में उनको सिखाया, वापस आए। उसके बाद में यहाँ से सुगनी जी माणा गांव, उत्तराखंड के माणा गांव, वहाँ गए। वहाँ पे क्या एक पंखी शॉल बनती है प्लेन, तो उसको वैल्यू एडिशन करके उसको ज़्यादा दाम में कैसे बेच सके। तो पहले उनको कॉस्ट्यूम डिज़ाइन किया, कोट जैकेट वगैरह बनाए, उसके साथ में बाड़मेर की एम्ब्रॉयडरी को शामिल किया, उसके साथ में वैल्यू एडिशन दिया। तो जो पाँच सौ रुपये की शॉल बिक रही थी वो पाँच हज़ार में बिकना शुरू हो गया। तो ऐसे ही कला ऐसे ही जीवित रहेगी। आदान प्रदान करना, वहाँ की कला यहाँ को, यहाँ के लोगों को सिखाना और यहाँ की कला है जो वहाँ के लोगों को सिखाना और कला को मार्केट से जोड़ के रखना, तभी ही कला जीवित रह पाएगी। अपन को हमेशा कोई भी काम करें तो अपनी जड़ों से जुड़े रहना, मतलब अपनी जो संस्कृति है उसको कभी मत छोड़ना। जैसे मैं आपको बताऊं, मैं सब जब पहले बाड़मेर से बाहर निकली तो मुझे लगा कि सब लोग ऐसे कपड़े पहनते हैं, मैं एक ऐसा क्यों पहन रही हूँ, मतलब थोड़ा सा ऐसा अजीब लग रहा था कि मैं भी मेरे जो ड्रेसेस हैं वो चेंज कर लूँ। लेकिन फिर मुझे लगा नहीं, मैं ऐसे ड्रेस चेंज कर लूँगी, फिर गांव में जाऊँगी तो वो बोलेगी कि ये अपन इस कपड़ों में तो कुछ नहीं कर पा रहे हैं। तो इसीलिए मैंने मेरी ड्रेस को नहीं छोड़ा और जहाँ पे भी जाती हूँ इसी ड्रेस में जाती हूँ। मैं आपको बताऊँ, एक बार ऐसी घटना हुई जब हम दिल्ली ग्रेटर नोएडा में थे और वहाँ पे एक बहुत बड़ी वर्कशॉप हो रही थी, तो वहाँ पे हज़ारों की ऑडियंस पे लोग बैठे थे और सामने मंत्री जी भाषण दे रहे थे। ऑडियंस में एक मैं भी थी। तो मंत्री जी वहाँ मंच से बोल रहे हैं कि मैं यकीन के साथ कह सकता हूँ एक लेडी है वो राजस्थान से है। तो उस दिन मुझे बहुत गर्व हुआ कि मैं मेरी ड्रेस के कारण आज हज़ारों में से मुझे पहचान रहे हैं, नहीं तो मैं हज़ारों के साथ मैं भी एक भीड़ थी। तो इसलिए अपनी जो पहचान है इसको कभी नहीं छोड़ना। उसके बाद में मैं जहाँ पे भी गई मेरी ड्रेस के साथ में गई, हार्वर्ड यूनिवर्सिटी गई, वहाँ पे भी मैंने इसी ड्रेस में वहाँ पे एज ए स्पीकर के तौर पे गई। और कोई कोई भी मंच हो चाहे वहाँ संस्कृति से जुड़े रहना अपना आप परिचय देता है। महिलाएं महिला का सपोर्ट करें, क्योंकि आज महिलाएं जब तक महिलाओं को से बात नहीं करेगी, वो जो पढ़ी लिखी महिलाएं हैं वो अनपढ़ महिलाओं से जाके बात नहीं करेगी तो उनको समझ में नहीं आएगा। क्योंकि हम जहाँ पे रहते हैं वहाँ की मैं आपको एक उदाहरण के तौर पे बताती हूँ। जैसे खातू देवी जी हैं हमारे वहाँ, और वो उनकी 18 महीने की बेटी थी और उसके हस्बैंड की डेथ हो गई। अब वो घूंघट में घर में बैठी है, उसको घर से बाहर निकलना अलाउ नहीं है और उनके पास में खाने के लिए कुछ भी नहीं है, क्योंकि उसके हस्बैंड की जो बीमारी थी उसमें सारे जमा पूंजी ख़त्म हो गई थी और वो रोटी के सूखे टुकड़े पानी में भिगो भिगो के तीन दिन तक खा रही थी। तो उस उसके बारे में पता चला तो हम उनसे मिलने गए और उनसे बातचीत करने का कोशिश की, लेकिन वो घूंघट उठा ही नहीं रही है, बात ही नहीं कर रही है किसी से। तो वो अपनी देरानी जेठानियों को साथ में बिठा के वो बीच में बैठ जाती है। मतलब इतना मतलब डर था उनके मन में कि मैं बोलूँगी तो पता नहीं क्या होगा, घर से बाहर निकलूँगी तो क्या होगा। तो धीरे धीरे उनको समझाया हमने कि आप है ना, ये जो कसीदाकारी का काम है ये आपको आता है तो हाँ ये तो आता है, तो आप इससे कुछ काम करोगे तो आपके पास में पैसा आएगा, आपकी इतनी छोटी बच्ची है इसको आप पाल पाओगे, कैसे कर पाओगे ये ऐसे घूंघट के अंदर। फिर भी वो धीरे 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 थोड़ा सा काम करना उसने शुरू किया। अब मैंने कहा आप ऐसा करिए, काम होगा या ना होगा हम आपको काम देंगे, जहाँ जैसे भी होगा, बाकी लोगों को नहीं देके आपको देंगे, लेकिन आपको आना पड़ेगा इसके लिए आपको। तो वो अकेली नहीं आती, अपनी देरानी जेठानियों को या काकी सास को किसी को साथ में लेके आती और पूरा दिन घूंघट में बैठ के वो काम करती। आप घूंघट में काम कर रहे हो, आपकी आँखों में आँखों कमज़ोर हो जाएगी, फिर आप कैसे देख पाओगे। ये सारी चीज़ें करके उनको समझा समझा के धीरे धीरे उसने पल्लू ऊपर करना शुरू किया और आज वो पूरा मैनेजमेंट संभाल रही है, जो भी आता है बेधड़क उनसे बात करती है। तो ये एक उदाहरण था, लेकिन ऐसी कई बहनें हैं हमारी जो अपनी ज़िंदगी में बहुत दुखी है। तो हम महिलाएं ही है जो महिला से बात कर सकती है। अगर उस दिन उनके साथ में कोई पुरुष बात करता तो वो शायद नहीं कर पाती, क्योंकि उसके मन में इतना डर था। लेकिन मैं महिला थी तो उसको भी विश्वास हुआ कि वास्तव में ये हमारे लिए सही सोच रहे हैं। तो इस तरीके से महिला को महिला का सपोर्ट करना चाहिए, सम्मान करना चाहिए और अपने हक के लिए खुद लड़ना चाहिए।
जब पहली बार कलेक्टर साहब के हाथों से हमें अवार्ड मिला तो मुझे लगा कि हम तो इसको बहुत छोटा काम समझ रहे थे और इसकी वजह से हमें कलेक्टर साहब ने अवार्ड दिया है, तो हमें बहुत खुशी हुई, गर्व हुआ हमारे काम पे। उसके बाद में राज्यपाल जी के हाथों से अवार्ड मिला और उसके बाद में राष्ट्रपति जी के हाथों से Nari Shakti Puraskar मिला और साथ में ही केबीसी से अमिताभ बच्चन जी के हाथों से कर्मवीर वो अवार्ड मिला। तो ये सारे अवार्ड मैं मानती हूँ मेरी अकेली का नहीं, जो हमारी पच्चीस हज़ार बहनें हाथ से काम कर रही है, मेहनत कर रही है, उन सब के लिए है। और साथ ही मैं सबसे ये कहना चाहूँगी कि हमेशा महिला महिला का सम्मान करे, सपोर्ट करे, अपने हक के लिए खुद लड़े। हम सब में कोई ना कोई हुनर ज़रूर है, तो क्यों ना हुनर के जरिए आगे बढ़े, स्वावलंबी बने। अगर खुद पे विश्वास है तो खड़े रहें और अड़े रहें।